दोस्तों, जब से चिराग पासवान ने राजपूत समाज के सबसे बड़े नेता Anand Mohan पर बयान दिए हैं, तब से मानिए बिहार में एक नया विवाद टाइप का हो गया है। काफ़ी लोग गलत न्यूज़ बना के बोल रहे हैं कि राजपूत समाज से अब चिराग पासवान को एक भी वोट नहीं मिलेगा। अब कोई भी राजपूत चिराग पासवान को एक भी वोट देकर सपोर्ट नहीं करेगा। तो क्या है पूरी जानकारी जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से, क्या है सच नहीं है जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना देरी किए ही स्टार्ट करते हैं।
ना मैं किसी को बचाता हूँ ना किसी को फंसाता हूँ। तो मुख्यमंत्री बताएं कि Anand Mohan जी को तब फंसाया गया था कि आज बचाया जा रहा है। ये राजनीति जो उनको लेकर की जा रही है ये गलत है। कब उनको बचाया गया, कब उनको बचाया जा रहा है, ये जवाब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार।
आपके पिता के साथ तस्वीर डाल रहे हैं कि आपके पिता उनके दोस्त हैं।
भाई मेरी समझ के परे है कि उनको क्या लेना देना। मेरा सवाल मुख्यमंत्री।
दोस्तों, ये बात तो आप लोगों को पता ही होगा कि चिराग पासवान कभी किसी के बारे में गलत नहीं बोलते हैं, चाहे वो अपने समाज का हो, चाहे वो राजपूत समाज का हो, चाहे वो चिराग पासवान का अपने जाति का हो। वो ना किसी का पक्ष लेते हैं और ना किसी का विपक्ष लेते हैं, सिर्फ सच बोलते हैं। और दोस्तों, रहा बात की राजपूत समाज से चिराग पासवान को वोट का, तो दोस्तों ज़रूर मिलेगा राजपूत समाज से चिराग पासवान का वोट, क्योंकि चिराग पासवान के पार्टी में हद से ज़्यादा दोस्तों राजपूत ही शामिल है। तो दोस्तों, जो भी लोग ये गलत ऐसा वैसा न्यूज़ बना रहे तो ये भी बिल्कुल गलत है दोस्तों। वो तो दोस्तों चिराग पासवान का सच्चाई का एक छोटा सा बयान था। दोस्तों, अगर आप राजपूत और पासवान समाज से हैं तो इसके बारे में क्या कहना चाहिएगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अदर आदमी अपना अपना राय ज़रूर दे। धन्यवाद, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।